भारत के अध्यात्म को लेकर के एक बड़ी गलत फहमी यह भी है कि भारत का अध्यात्म मतलब धन और भोग से दूर रहना। बिल्कुल भी नहीं है। जो हमारा गृहस्थाश्रम है, उसमें हमने कामसूत्र लिखा है, हमने आनंद मीमांसा, हमने श्रृंगार शतक भी लिखा है। आपको गृहस्थाश्रम में पूर्ण रूप से जो भी भोग है, परमात्मा ने इस संसार में जितने भी सुख बनाए हैं, जितने भी आनंद बनाए हैं, जितने भी इंद्रिय के सुख है, मन के, आँख के you know जो भी आपकी इंद्रिय है उसके, उसमें ही रहना है। आपको बैंकॉक जाना है, आपको पताया जाना है, आपको सब कुछ करना है, कोई रोक नहीं रहा है। और अगर आप ये नहीं करते तो आप मूर्ख हो, क्योंकि परमात्मा ने आपको भेजा था यहाँ हर एक उसके बगीचे के हर एक फूल की सुगंध लेने के लिए, और आप वंचित रह गए। तो गृहस्थाश्रम में सब कुछ करना है, धन भी कमाना है, पर वानप्रस्थाश्रम में छोड़ देना है। फिर आप ऊंचे स्वाद की ओर जाओगे। ये जो संसार के सुख है ना, वो ख़त्म हो जाने वाले हैं, इसमें दुख भी आ सकते हैं, तनाव भी आ सकता है। तो उसके बाद आप ऊंचे जो अपने ही आनंद स्वरूप का जो आनंद है भीतर, उसको लोगे तो इतना था। ऋषि मुनियों को यह भी चिंता थी कि खाली धन कमाने में ये लोग रहेंगे तो भी आनंद नहीं उठा पाएंगे, तो उन्होंने कुछ नियम बना दिए। राजा इतना धन रखेगा, आम इंसान इतना रखेगा, व्यापारी इतना रखेगा, तो तुम खाली संचय में न लग जाओ और दूसरे भी आनंद को लो। तो ये सब कुछ हमने किया हुआ है। तो भारत के अध्यात्म मतलब जीवन के सब भोगों को उसके राइट टाइम पे राइट तरीके से भोगना।